नमस्ते मेरे पेरे दोस्तों कैसे हैं आप मेरे इस ओनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले मेरा परिच्चा है मैं जोती कलुबर में जिला परिश्चत प्राथमीक विद्धा ले शिवाजी नगर तालू का मंगल वेडा जिला सोलापूर यहां पे मैं अध्यापी का हूँ चलो तो दोस्तो आज हम पाचवी कक्षा हिंदी सुलग भारती का साथवा पार्ट बधाई कर इसके बारे में हम आज जान करी लेंगे आप तो जानते हैं दोस्तो हमारे भारत वर्ष में हम बहुत सरे त्योहार बड़ी हासी खुशी से मनाते हैं जैसे कि दिवादी, रमजान इद, दशहरा, क्रिस्मस, नया साल इसके अलावा भी हमारे रिष्टेदारों की विवास, समारोह, जनम दिन ये सब हम बड़ी हासी खुशी से मनाते हैं एक दूसरे से मिलकर, मिठाईया बाटकर, संदेश बेजकर और बधाई कार्ड बेजकर हम उन्हें शुभकामनाय देते हैं, शुभेच्छा देते हैं ये सब शुभेच्छा देने के अलग-अलग तरीके हैं तो इसी में से एक वो है बड़ाई कार्ड भेजकर हम शुभेच्छा देते हैं इसके बारे में आज हम जान करिलेंगे आप तो जानते हैं दोस्तों, आज कल बाजार में बहुत सारे बड़ाई कार्ड मिलते हैं लेकिन अपने हाथ से बनाया हुआ शुबेच्छा पत्र याने कि बधाई कार्ड दे कर शुबेच्छा देना उसका मजा ही कुछ और है इसके बारे में आज हम जानकारी लेंगे चलो तो दोस्तो हिंदी सिलब भारती पाठ्य पुस्तक का पुष्ट करमांक ग्यारह पाठ्करमांक सात्वा बधाई कार्ड इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं सबसे पहले देखो सुनो और बनाओ सामगरी कागज पुरानी साड़ी की लेस टिकलिया रंगीन काच के टुपडे कैंची गोंग कृती बधाई कार्ड बनाने के लिए आवश्चक आकार में कागज को काटो पुरानी साड़ी की लेस को काटकर चारो किनारों पर चिपकाओ बधाई कार्ड को अकर्षक बनाने के लिए टिकलीयों, काच के छोटे छोटे टुकडों को उचित जगहा पर चिपकाओ स्केच पेन से विवी धरंगों की सजावट करो और बधाई का संदेश देख कर लिखो क्यों दोस्तों, आपको बधाई कार्ड बनाने के लिए आवश्यक सामगरी और कुरुती समझ में आई तो इस सबका उपियोग करके एक बधाई कार्ड हमारे पाट्यबुस्तक में बना कर दिखाया गया है वो मैं आपको दिखाती हो देखिये तो मित्रो, पुरानी साडी की लेस को चारो किनारो पर चिपकाया गया है और टिकलिया, रंगीन काच के टुकडेव से यहाँ पे सजावड भी की गई है सकेच पेन से रंगीत रंगीत यहाँ पे सुशोभन किया गया है और बीच में एक संदेश भी लिखा गया है वो क्या है? पूच दादाजी, सादर प्रणाव, जनम दिन की बधाई आपकी, आपका प्रिय, पोती, पोता, स्वपनिल, मेघा इस तरह का बधाई कार्ड, जब आप अपने हातों से बना कर अपने दादाजी को देंगे तो सुचो, अपने दादाजी कितने खुश होंगे हाँ तो दोस्तो, आपको कुछ शब्दों का यहाँ पे ध्यान में रखना जरूरी है जब तुम अपनों से बड़ों के लिए बधाई कार्ड बनाते हो, तो तीन शब्दों को ध्यान में रखना जरूरी है वो है प्रणाम, नमस्ते, नमस्कार और जब हम अपनों से छोटों के लिए बधाइकाड बनाते हैं तब उनके लिए आशिश, प्यार और स्नेह ये तीन शब्द ध्यान में रखना जरूरी है कुई दोस्तो ये शब्द ध्यान में आएं इन तीन शब्दों को ध्यान में रखकर अपना शुवेच्चा संदेश आपको बनाना है चलो तो दोस्तो इस प्रकार के कई शुवेच्चा कारड मेरे पास है वे मैं तुम्हें दिखाती हूँ ये देखिए रंगीन कागज और प एक सुन्दर सा जनम दिन का बधाई कर्ड यहां पे मैं दिखाती हूँ और इसके अंदर लिखा गया है प्रिय भीया स्री राम सप्रेम नमस्ते जनम दिन की हरदीक बधाई तुम्हारी बहन आदिती और एक प्यारा सा स्माइली और केक भी यहां पे दिखाया गया है बहुत ह प्यारा सा ये जनम दिन का अउसर पर बधाई कार्ड ये हैं दिवाली के अउसर पर बनाया गया एक शुभेच्छा पत्र देखिए दोस्तों एक प्यारा सा दिया और एक खुब सुरत सा शुबसंदेश यहां पे लिख कर ये दिवाली की अउसर पर बनाया गया बधाई कार् हम देखेंगे शिक्षक दिन के अउसर पर बनाया गया ये शुबेच्छा पत्र ये देखिया रंगीन का अगज का इस्तमाल करके बहुत ही प्यारा सा गुलाब का फूल और इसके अंदर हम देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर सी सजावट टिकलियों की की गई है एक फलक और मे यहाँ पे दिखाया गया है ऑर एक शुबेच्च्छा पत्र में आपको यहाँ पे दिखाती हो शिक्षक दिन के आउसर पर ये बनाया गया था बहुत ही प्यारी सी सजावट टिकलियों कीowan Gesetzentैं की हैपी टीचर्स डेड ये शुबेच्छा पत्र ऐसे बहुत सारे शुबेच सकते हैं क्यों तो दोस्तो आज का ये पाठ समझ में आया हां तो आज मैं आपको एक अभ्यास बताती हूँ वो है कि आज तुम्हें अपनों से बड़ों के लिए एक और अपनों से छोटों के लिए एक ऐसा दो बधाई कार्ड बना कर भेजने हैं और इस पाठ में आए हुए नए शब्दों को अपनी कापी में जरूर लिखना है चलो इसी तरह से बधाई कार्ड बनाते रहो और खुशिया बाठते रहो फिर एक बार नए पाठ के साथ जरूर मिलते हैं तब तक के लिए बाई बाई दोस्तो कर दोस्तो